ओम नमास शिवाय कातिक मास सुक्लपक्स सनिवार नौमीत इथी दिन में ग्यारा बचकर चौमन मिनट तक लगी रहेगी तत पस्चाद दसमीत इथी प्रारंब हो जाएगी इथी दिन में दो बचकर पच्चिस मिनट तक चलते रहेंगे तत पस्चाद पूर्वा भादपद नक्षतर में प्रवेश कर जाएंगे जिसके नक्षतर स्वामी ब्रिहस्पति देव हैं आज के जन्मे जातक सुंदर सुखी हर कारे करने में सफल अनुशाषन प्रिय आसावादी और प्रभावशाली व्यक्तित्यों के होते हैं ऐसे जातक बेभार कुशल दूसरों से काम निकालने में चतूर, तकनीकी दथा सिक्षा सास्त्रों में रूची लेने वाले इश्वर भक्त, यात्रा प्रिय, सम्मान एवं किर्थी से युक्त, मगर कभी-कभी और कर्मन्यता एवं आलस के शिकार भी हो जाते हैं यदि सहयोगी लगन रहा ब्रिहस्पती और शनी की इस्थिती अनकूल रही तो पून सफल होंगे चंद्रमा आज भी कुम्भ रासी में ही चलते रहेंगे जिसके रासी स्वामी शनी देव है आज भी चंद्रमा की युती मंगल के साथ बनी रहेगी मगर नक्षत ब्रिहस्पती का होगा जिससे समय समय पर अद्ध विश्वास और प्रवल उत्सा कायम रहेगा संबंदित अधिकारियों का सहयोग पूर रुपेड मिलता रहेगा और कारी छेत में सफल रहेंगे चुकी चंद्रमा आज भी सत्विशा नक्षतर में दिन में दो बच कर 25 मिनट तक चलते रहेंगे तत्पस्चाथ पूरा भादपत नक्षतर में प्रवेश करेंगे अतह आज के दिन दोपहर तक राहु के नक्षतर का फल कायम रहेगा तत्पस्चाथ ब्रिहस्पति के नक्षतर का फल प्रवावी होगा आज राहु और ब्रिहस्पति के प्रवाव का मिला जुला असर प्रत्यक जात्वों पर परिलक्षित होगा दोपहर तक निर्णे लेने में सूज भूज और सावधानी आवस्चक है आज हम कन्या राशी के जात्वों के लिए कुम्भ के मंगल के सुभत और दुस प्रवावों की चर्चा करेंगे कैसा रहेगा कन्या राशी के लिए कन्या राशी के राशी स्वामी बुद्ध हैं और मंगल आपके छठमे भाव में शत्रू और रोग भाव में चल रहे हैं जिसकी चत्रूथ द्रिष्टी भागे भाव पर सप्तम द्रिष्टी बैभाव पर और अश्टम द्रिष्टी आपकी राशी पर पढ़ेगी छठे भाव में मंगल का गोचर करना अच्छे प्रभाव में माना जाएगा शत्रूथ पर विजय प्राप्थ होगी वाद विवाद संबंधित मामले सुलज सकते हैं साहस वपराक्रम में ब्रिद्धी होगी शत्रूथ से भी धन लाव की उमीद बनेगी मगर स्वास संबंधित जटिलताएं बन सकती हैं छटे भाव के मंगल पर सनी की तीसरी दिष्टी पढ़ने से पेट के निचले हिस्से में समस्याओं का पैदा होना रक्त विकार और मुटा बोलिजम यानि पाचन प्रडाली की समस्याओं संब्भावित हैं पाचन पंद्र की समस्याओं संब्भावित हैं उपाय क्या कर सकते हैं? हनुमान जी के चरणों में सिंदूर चढ़ाएं और प्रसार सुरूप उसे अपने माथे पर तीलक के रूप में रोज लगाएं मंगलवार को लाल कपड़े में गुड़, सहद और सौफ बाध कर बहते हुए जल में प्रवाहित करें साथ है शिव चालीसा और दुर्गा चालीसा का पाठ रोज करें आरोगेता बनी रहेगी और मन मुताविक काम होते रहेंगे मेश राशी के जात्कों के लिए पिछले दीनों की चली आ रही भरम की इस्थिती में दो पहर बार सुधार होगा आत्मिश्वास में बिद्धी होगी और गारित चेतर में सकारात्मक पहल जारी रहेगी घरेलू तनाव और आविश्वास की इस्थिती में भी सुधार मिलेगा साज्य जारी के कामों में लाव की इस्थिती पैदा होगी और आर्थिक चेतर में सहयोग मिलेगा कार योजनाओं में कुछ नए अध्याय जुडेंगे और विकास की दर्तिवर होगी सरकारी कर्मचारियों के आत्मिश्वास में जिद्धी होगी और अकस्मात लाव के उसर मिलेंगे इध्यार्थियों को अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा ब्रिश राशी के जात्कों के लिए आज का दिन कारेच्षित के सुधार और विकास के प्रतिक एंदित रहेगा रचनात्मक प्रयास सार्थक होंगे, अधिकारियों का सही योग अपेच्छित मात्रा में मिलता रहेगा अपने कारी ओजनाव में आवशक बिशा निर्देस लाव दायक सिद्ध होगा रुके हुए काम संपन्ध होंगे और आर्थिक लाव मन मुताबिक मिलता रहेगा मिथुन डासी वाले जात्मों के लिए कारे शदर में चली आ रही रुकावटें दूर होंगी अधूरे काम पूरे होंगे और नए प्रस्ताव सामने आएंगे नई कार्योजनाव में साजेदारी दोप हर बाद लाव दायक रहेगी और कुछ कामों के संपन होने से आपके आत्मिश्वास में बिध्धियोगी संबंधित मामलों में यात्रा भी संभावित है अचानक आर्थिक लाव संभाव है सहीयोगियों के साथ मानसिक तालमेल में कमी और स्वास संबंधी मामलों में सुरहार का संकेत भी मिलता है हाला कि विद्यात्यों के लिए आज का दिन उप्तम होगा सिख्षप्रत युगता में सफलता मिलेगी साथ ही धार्मिक भावना में विध्धियोगी और देव दर्शन के योग बनते हैं करकराशिके जात्कों के लिए अनावसक चिंता और मानसिक जटिलताओं का दोर जारी रहेगा कुछ मामलों में अनावसक तनाओ, खर्च और भाग दोर संभावित है साजेदारी के कामों में लाव मिलेगा और यात्रा या प्रवास की स्थिती बनती है मगर कारेच्षेत में नए प्रस्ताव और विकास की संभावनाय बनी रहेंगी कुछ देशियों के प्रती मन ससंकित रहेगा मगर अन्तता सफलता मिलती जाएगी ब्यावसाइक सुधार और कारेच्षेत के प्रती दक्षता बढ़ी रहेगी विद्याथी अध्यन अध्यापन में प्रयास जारी रखें सफलता मिलेगी नीजी निवेस के लिए आज का दिन उचित होगा संबंधों की मधूरता कायम रखें और वहन सावधानी से चलाएं सिंग राशी के जात्कों को कारेच्षेत में सफलता मिलेगी और आठिक लाव के नए अवसर सामने आएंगे सकारात्मक सोच और जावान बनाएगा और कारेच्षेत की करने की छमता में बृद्धी होगी रुके हुए काम संपन्ध होंगे नई कारियोजनाओं और साजेदारी के कामों के लिए समय अनकूल रहेगा और संबंधित मामलों में प्रतियोगी भावना बिक्सित होगी आठिक लाव की इस्तिती मन मुताविक बनी रहेगी बिध्याथियों को सिछा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी और वैवाहिक प्रयास भलिभूत होंगे मगर वाहन सावधानी से चलाएं और स्वास संबंध ही आवस्थक सावधानी बनाए रखें कन्याराशी के जात्कों के लिए आज का दिन मिला जुला रहेगा कारे छेटर में मन मुताविक सफलता दो पहर बाद मिलती जाएगी और आथिक पक्ष मजबूत रहेगा साजेदारी के नए प्रस्ताव लावदायक होंगे नीजी निवेस अनकूल रहेगा मगर मा के स्वास्त की चिंता लगी रहेगी और कुछ कामों में रुकावट भी संभव है हलाकि सकारात्म को रिजा साथ देगी और कुछ प्रयास सार्थक होंगे विध्यात्यों के लिए आज का दिन सामाने रहेगा अध्यान अध्यापन में प्रयास जारी रखे पारिवारिक सुक्षांती के लिए सभाल पूर्ण महौल और रचनात्म प्रयास अपेक्षित है तुला राशी वाले जात्कों के लिए कारिच्षेत्र के उतार चढ़ाव और भ्रमात्म की स्थिती में दो पहर बाग सुधार होगा रचनात्म प्रयास और रिख्षा सकती बरकरार रहेगी कारियोजनाओं में पैदा हो रही जटिलताओं को सुल्जाने में सफल रहेगे साथ ही नई कारियोजनाओं के लिए अधिकारियों का सहियोग और आवर्शक दिसा निर्वेस मिलता जाएगा आर्थिक लाव की स्थिती मन मुताबिक बनी रहेगी बिद्यार्थियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्ध होगा रचनात्मक प्रयास फलिभूत होंगे नए रिष्टों के लिए वैवाहिक मामले सफल रहेंगे साथ ही कारियोजनाओं में सचेत रहें दोसा रोपन की संभावना भी बनती है बिद्यार्थियों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा आपके दिड़िच्छा सकती और आत्मिस्वास से सफलता हासिल होगी और प्रतियोगी भावना भिक्सित होगी बिद्यार्थियों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा आपके परिश्रम का पूरा लाव मिल सकता है नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा मगरस्वा संबंधी जटिलताओं का संकेत मिलता है सावधानी अपेपचित है धनुराशी वाले जात्कों के लिए आज का दिन कारेच्छत में होने वाले प्रयासों और उसके प्रति सफलता की ओर संकेत करता है आपके मेहनत का पूरा फल मिलता जाएगा चंद्रमा के राहु के नक्षत्र में तत्पश्चात गूरु के नक्षत्र में होने से सासन सतावा और हिकारियों से सफलता की उमीद बनी रहेगी मगर नई कारियोजनाव और साज्यदारी के प्रस्तावों में सावधानी अप्यक्षित है नीजी निवेश के लिए आज का दिन अन्गूल रहेगा विद्यात्यों को अध्यान अध्यापन में सही अगर सफलता की उमीद बनती है वैवाहिक प्रयास फलिभूत होंगे साथ ही वाहन सावधानी से चलाएं मकर राशी के जात्कों के लिए राहू और ब्रिहस्पति के नक्षत्र की भूमिका मन मुताविक आथिक लाव के लिए संकेत करती है साथ है याथ की बाड़ी किसी को प्रभावित करने के लिए भी सक्षम होगी और नेतित करने की छमता का विकास होगा आपके कारेशे रगे कुछ अधूरे काम चले आ रहे हैं उनके पूरा होने का समय आगया है हालक कि अलिकारियों की सक्रिय सा भागिता बनी हुई है आथिक लाव के स्थिति मन मुताविक बनी रहेगी विद्याथियों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा सिछा प्रत्योगता में सफ़लता मिल सकती है नीजी निवेस की योजनाएं पूरी होंगी मगर स्वास संबंधी आवसक सावधानी बनाए रखें कुम्भरासि के जातों के लिए कारेच्षित के सुधार और आथिक लाव के प्रति रचनात्मक प्रयास जारी रहेगा आथिक शेत में आने वाली अर्चने दूर होंगी और संघर्ष की स्थिती में दो पहर बात सुधार होगा काम करने के प्रतिय जड़िष्छा सकती और उत्साह बना रहेगा आथिक लाव मन मुताबिक मिलता जाएगा और नई योजनाओं से संबन्धित यात्रा का योग भी बनता है पारिवारिक सलाह लाव दायक सिद्धोंगी साजेदारी के कामों में लाव संभव है बिद्याथियों के लिए आज का समय सहयोगी रहेगा सफलता के लिए प्रयास जारी रखे कुछ रूकी होई विवादित योजनाएं भी संपन्ध हो सकती है और वयवाहिक मामले पलिभूत होंगे मीन राचि के जात्कों के लिए आज का समय महत्पुन निरने लेने के लिए संवेदन सील रहेगा अंचाही यात्रा और गय की स्थित्ती भी संभावित है मगर कुछ मामलों में प्रिहस्पत्री का सहयोग आर्थिक लाभ और आत्मिश्वास को सुद्रिठ बनाने में मददगार होगा विभागी करमचारियों वसासन सत्ता का सहयोग भी कायम रहेगा मगर धन संभंधी लेन देने में सावधानी बरते और अधिक जोखिम वाले आर्थिक निर्णय दो पहर बाद सावधानी पुर्वक लेने चाहिए हलाकि कारियों जनाओं की सकारात्मक पहल जारी रहेगी विद्ध्यात्यों को अध्यान अध्यापन में मेहनत करनी पड़ेगी प्रयास जारी रखें और स्वास संभंधी आवसक सावधानी बनाए रखें आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवाय